हे भगवान, मेरा व्हाट्सएप का मैसेज डिलीट हो गया। हे भगवान, मेरा व्हाट्सएप में कितना सारा फोटोज़ वगैरह था, सब चला गया। दोस्तों, अगर आप भी ऐसा एक्सप्रेशन नहीं देना चाहते हैं और अपना व्हाट्सएप का जितना भी मैसेजेस है, जितना भी फ़ोटोज़, वीडियोस, डॉक्यूमेंट्स वगैरह सब कुछ है, वो अगर सेफ रखना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा देखिए, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कैसे गूगल ड्राइव में जो सेव होता है वो तो अलग से है, इसको छोड़ के भी आप अपना मोबाइल अगर चेंज करते हैं, मोबाइल को अगर फॉर्मेट करते हैं तो अपना व्हाट्सएप का जो जितना सारा डॉक्यूमेंट्स है, जो भी फोटोज़ वगैरह, मैसेजेस, जो कुछ भी है, वो कैसे आप सेव करके रख सकते हैं, वो इस वीडियो में मैं पूरा का पूरा दिखाने वाला हूं। तो दोस्तों वीडियो को पूरा देखिए, अंत तक देखिए, ताकि आप अपना व्हाट्सएप का पूरा डिटेल्स, डॉक्यूमेंट्स सेव रख सके। चलिए देख लेते हैं। Namaste dosto, मैं हूं रजत और आप देख रहे हैं मेरा technical YouTube channel techno city. दोस्तों अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो SUBSCRIBE कर लीजिए और बेल आइकॉन को दबाना मत भूलिएगा, क्योंकि ऐसी टेक्नोलॉजी वीडियोस मैं आपके लिए रोजाना बनाते रहता हूं। तो दोस्तों मैं जैसे बताया कि आज मैं आपको दिखाने वाला हूं कि व्हाट्सएप का जो आपका मैसेजेस है, वीडियोस, फोटोज वगैरह सब कुछ है, वो आप कैसे अलग से अपने पास स्टोर करके रख सकते हैं कि अगर क्लाउड स्टोरेज से भी आपका डिटेल्स वगैरह चला जाता है फिर भी एक कॉपी जो है वो आपके पास रह जाएगा। दोस्तों अगर आप फ़ोन चेंज करते हैं, फ़ोन को फॉर्मेट करते हैं, फ़ोन को अपडेट करते हैं या फ़ोन को restore करते हैं तो आपका जो डिटेल्स है, डॉक्यूमेंट्स है, वो चला जाता है दोस्तों। तो ये कॉपी अगर आपके पास रहता है तो इस कॉपी को फिर से आप व्हाट्सएप में वापस ला सकते हैं, और ये कैसे ला सकते हैं यही हम आज आपको दिखाने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं, शुरू करते हैं। दोस्तों मैं ये प्रोसेस जो है वो आपको दिखाने वाला हूं मेरे सैमसंग गैलेक्सी ए फिफ्टी में। ये साइड में जो बड़ा सा स्क्रीन है इसमें आप देख पाएंगे ये पूरा प्रोसेस। तो मैं जो बोल रहा हूं वो सुनिए और नजर रखिए इस मोबाइल स्क्रीन के ऊपर। दोस्तों ये सैमसंग गैलेक्सी ए फिफ्टी में पहले मेरे पास एक ओटीजी है दोस्तों, जिसको ये सी पोर्ट वाला ओटीजी है, जो C port to USB converter है, उसको मैं पहले मोबाइल के चार्जिंग पोर्ट पे लगा देता हूं, सी पोर्ट पे लगा दिया। अभी मेरे पास दोस्तों दूसरा है किंगस्टोन का थर्टी टू जी बी का पेन ड्राइव, इसको भी मैं ये ओटीजी के साथ कनेक्ट कर देता हूं। दोस्तों कनेक्ट करने के बाद जो है यहाँ पे मैं चेक कर लेता हूं कि मेरे पेन ड्राइव को एक्सेस किया गया है कि नहीं।
तो दोस्तों यहाँ से भी आप स्टोरेज में जाके चेक कर सकते हैं। स्टोरेज आपको कहाँ पे मिलेगा, यहाँ पे जो सेटिंग्स है, सेटिंग्स में जाने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको नीचे नीचे आना पड़ेगा। नीचे आके डिवाइस केयर में आपको बैटरी, स्टोरेज, मेमोरी, सिक्योरिटी सब कुछ यहाँ पे देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आपको स्टोरेज देखने को मिल जाएगा, क्या क्या स्टोरेज यहाँ पे लगा हुआ है। यहाँ पे एसडी कार्ड जो है वो यहाँ पे शो कर रहा है ये पेन ड्राइव को। दोस्तों यहाँ से हम नहीं करेंगे, हमें जाना है फिलहाल यहाँ पे माई फाइल्स में। माई फाइल्स में जाने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे हमें यूएसबी स्टोरेज वन दिखा रहा है। यूएसबी स्टोरेज वन को अगर आप क्लिक करते हैं तो हमारा जो पेन ड्राइव है वो ओपन होता है। तो दोस्तों पहले हम जाएंगे इंटरनल स्टोरेज में। मैं ये पहले देख लिया क्यों, क्योंकि पूरा का पूरा जो मैं सेटअप किया हूँ वो ठीक से काम कर रहा है कि नहीं वो पहले मैं देख लिया। तो दोस्तों यहाँ पे हम आ गए हैं फ़ोन मेमोरी में, इंटरनल मेमोरी में। यहाँ पे हम अगर नीचे जाते हैं तो हमें दिख जाता है व्हाट्सएप। मेरे दोस्तों मेरे मोबाइल पे दो व्हाट्सएप है, एक व्हाट्सएप और दूसरा व्हाट्सएप बिजनेस। तो दोस्तों ये जो व्हाट्सएप वाला फोल्डर है इसमें आपको व्हाट्सएप का आइकॉन भी देखने को मिल जाता है। तो ये व्हाट्सएप का जो फोल्डर है इसको मैं पहले थोड़ा देर क्लिक करके रखता हूँ तो ये सिलेक्ट हो जाता है। सिलेक्ट होने के बाद ये जो ऊपर वाला डॉट है, थ्री डॉट्स है, यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ। यहाँ पे क्लिक करने पे आपको यहाँ पे मूव टू सिक्योर फोल्डर ही मिलेगा, यहाँ पे कॉपी का ऑप्शन नहीं मिलेगा दोस्तों। तो यहाँ से हम नहीं करेंगे। नीचे आप देख रहे हैं move, copy, detail, share, delete, ये सब ऑप्शंस नीचे दिया हुआ है। तो यहाँ से सिंपली हम कॉपी के ऊपर क्लिक कर लेंगे। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कॉपी है, मतलब कि दोस्तों ये डेस्टिनेशन फोल्डर मांग रहा है आपसे कि कहाँ पे आप ये जो कॉपी किए हो इसको पेस्ट करेंगे। तो दोस्तों फिलहाल हम यहाँ से बैक करके निकल जाते हैं। निकलने के बाद हम यूएसबी स्टोरेज में आते हैं और स्टोरेज में आने के बाद दोस्तों हम यहाँ पे कॉपी हेयर को क्लिक कर देते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख रहे हैं कि कॉपी वन फोल्डर, मतलब कि ये जो व्हाट्सएप वाला जो फोल्डर है वो यहाँ पे कॉपी हो रहा है आपके पेन ड्राइव में। दोस्तों थोड़ा सा टाइम लगता है, मेरे व्हाट्सएप में बहुत सारा मैसेजेस है, बहुत सारा फोटोज वीडियोस वगैरह सब कुछ है। यहाँ पे आप देख रहे हैं तेईस हज़ार आठ सौ इक्यावन फाइल है यहाँ पे। ये कॉपी होने में बहुत टाइम लगता है दोस्तों। तो अगर आप इस प्रोसेस से एक व्हाट्सएप का कॉपी पेन ड्राइव में या किसी हार्ड डिस्क में आप कॉपी कर रहे हैं तो आप पहले चेक कर लीजिएगा कि वो जो डिवाइस आप मोबाइल के साथ कनेक्ट किए हैं वो ठीक से कनेक्टेड हुआ है कि नहीं। और दूसरा चीज़ है दोस्तों कि अगर आप ये प्रोसेस कर रहे हैं तो मोबाइल का बैटरी ज़रूर चेक कर लीजिएगा, क्योंकि मिनिमम 50 परसेंट बैटरी रहना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि बहुत लंबा प्रोसेस होता है ये। कभी कभार तो एक से डेढ़ घंटे का टाइम भी लग जाता है दोस्तों पूरा फोल्डर जो है वो कॉपी होने में। और तीसरा चीज़ जो है दोस्तों वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, मैं आपको बता देता हूँ कि ये जो कॉपी आप कर रहे हैं ये कॉपी ही कीजिएगा, मूव मत कीजिएगा, क्योंकि अगर आप इसको मूव करते हैं तो ये कट पेस्ट, कट और पेस्ट की तरह काम करता है। तो बीच में अगर आपका जो डिवाइस है, स्टोरेज डिवाइस जो मोबाइल के साथ एक्सटर्नल कनेक्टेड हुआ है, वो अगर डिस्कनेक्ट हो जाता है तो आधा मैसेज दोस्तों फोन मेमोरी में ही रह जाता है और आधा मैसेज जो है दोस्तों वो एक्सटर्नल डिवाइस में पेन ड्राइव वगैरह में आ जाता है। तो बीच वाला जो मैसेज ट्रांसफर होते होते वो कम डिवाइस डिस्कनेक्ट हुआ है, वो जो फाइल्स वगैरह है वो करप्ट हो, होने का चांस बहुत ही ज़्यादा रहता है दोस्तों। इसीलिए मोबाइल का बैटरी पहले चेक कर लीजिएगा, उसके बाद स्टोरेज डिवाइस जो वो अच्छे से काम कर रहा है कि नहीं वो चेक कर लीजिएगा और ज़रूर कॉपी ही कीजिएगा, मूव मत कीजिएगा। तो दोस्तों यही था पूरा प्रोसेस। अभी नेक्स्ट स्टेप पे जाते हैं। तो दोस्तों ये जब कॉपी हो गया, कॉपी कंप्लीट होने के बाद दोस्तों हम क्या करेंगे कि कॉपी जब कंप्लीट हो जाएगा, कॉपी कंप्लीट होने के बाद पेन ड्राइव में आपका जो व्हाट्सएप का पूरा डेटा है वो चला आया। अभी मोबाइल को आप मोबाइल चेंज किए, फॉर्मेट किए, मोबाइल का जो कुछ भी करना है आप कर लिए। करने के बाद आप जब व्हाट्सएप को इंस्टॉल करेंगे फिर से मोबाइल पे, उससे पहले आपको क्या करना है, ये पेन ड्राइव फिर से आप मोबाइल के साथ कनेक्ट करेंगे और व्हाट्सएप वाला जो फोल्डर है वो एज it is वहां से कॉपी करके आप फोन मेमोरी में, फोन के इंटरनल मेमोरी में पेस्ट कर दीजिए, वहां पे आप स्टोर फिर से कर दीजिए और उसके बाद व्हाट्सएप को इंस्टॉल कीजिए। तो इससे क्या होगा दोस्तों, व्हाट्सएप जब इंस्टॉल होगा वो बैकअप, बैकअप जो डेटा है वो मोबाइल पर सर्च करेगा और आपका जो फोल्डर है व्हाट्सएप वाला फोल्डर जो आप फोन मेमोरी में फिर से कॉपी कर लिया है, उस फोल्डर को व्हाट्सएप एक्सेस कर लेगा और वहां से जो भी डेटा है, जो भी फोटोज वीडियोस वगैरह सब कुछ है वो आपके व्हाट्सएप में फिर से इंस्टॉल हो जाएगा और जो डेटा आपका जाने वाला था वो दोस्तों आपका नहीं जाएगा और आप आपका जो इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स है, जो कुछ भी है दोस्तों, वो आपके व्हाट्सएप में फिर से वापस आ जाएगा। तो दोस्तों ऐसे आप अपने व्हाट्सएप का जो भी डिटेल्स है वो क्लाउड स्टोरेज छोड़ के भी अपने पास सेव रख सकते हैं, सेव कर सकते हैं दोस्तों। तो आपको शायद ये वीडियो अच्छा लगा होगा, ये प्रोसेस आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर आप आप में से कोई इस प्रोसेस के बारे में और कुछ भी जानना चाहता है तो मेरे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर पूछिएगा, मैं हर एक क्वेश्चन का आंसर देने का ट्राई करूंगा दोस्तों। तो video अगर अच्छा लगा हो आपको तो लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो SUBSCRIBE कर लीजिए और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। आज के लिए इतना ही, चलता हूँ, जय हिंद, मिलते हैं अगले video पे। जय हिंद, वंदे मातरम।